नमस्ते, अगर अभी आप क्लास इलेवेंथ में हो या फिर क्लास टेंथ में हो जो अपनी JEE की तैयारी स्टार्ट कर रहा है, या फिर जो क्लास ट्वेल्थ में है, या फिर जो ड्रॉपर्स है जिसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि JEE का कैसे तैयारी करना है, नेक्स्ट दो महीने में एग्जाम है, तो आपको जो ये वीडियो देखना चाहिए। इस वीडियो में आज हम लोग क्या करेंगे कि पूरा का पूरा जो JEE Mathematics का सिलेबस है उसमें कौन-कौन से चैप्टर्स हैं, कैसे वो चैप्टर्स आपस में रिलेटेड हैं और किस तरीके से जो है आप ये सारे चैप्टर्स को या फिर पूरा सिलेबस को जो है किस तरीके से आपको देखना चाहिए और किस तरीके से आप अप्रोच कर सकते हो, ये सारा चीज़ हम लोग समझेंगे। और जो फालतू के हज़ारों रैंडम स्ट्रैटेजी वीडियोस में आप लोग टाइम वेस्ट करते रहते हो, तो उससे अच्छा है कि सिलेबस को खुद से समझो, अपना जो भगवान ने आपको दिमाग दिया है उसका यूज़ करो और खुद से आप समझो कि आपको किस तरीके से इसको अप्रोच करना है। So let's get started. तो सबसे पहले तो अगर आप देखोगे पूरा सिलेबस को तो तीन बड़ा सेक्शंस में आप इसको ब्रॉड मतलब रफली डिवाइड कर सकते हो। एक आपका कैलकुलस आ जाता है, एक आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है, और फिर बाकी जितने भी बच जाते हैं उसको जो है जनरली एल्जेब्रा आप बोल सकते हो। तो हम लोग देखते हैं कि किस टाइप से जो है चैप्टर्स आपस में रिलेटेड है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा सेट थ्योरी के साथ। तो ये जो ये पूरा आपका मैथमेटिक्स का जो है ये एक बेस बनाता है, ठीक है, और ये पूरा थ्रू आउट मैथमेटिक्स जो आप JEE Mathematics जो आप पढ़ोगे तो ये हर जगह जो है ये यूज होते रहेगा, इसमें जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। तो सेट थ्योरी से जो है डायरेक्टली अगर मैं कहूँ तो जैसे मैथमेटिकल रीजनिंग का चैप्टर हो गया, तो मैथमेटिकल रीजनिंग को आप बिना सेट थ्योरी के भी कर सकते हो, लेकिन अगर सेट थ्योरी करते हो तो फिर बहुत सारे जगह जो है वो काफ़ी सारे चीज़ जो है वो सिंप्लीफाई हो जाता है। तो एक आपका ये जो मैथमेटिकल रीजनिंग, रीजनिंग है ये कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट चैप्टर है, ठीक है। मैथमेटिकल रीजनिंग समझने के लिए आपको ये ज़रूरी नहीं है कि आपको कैलकुलस आना चाहिए या फिर ये सब। तो ये जो है ये आपका एक कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट चैप्टर है मैथमेटिकल रीजनिंग, जो कि आप कभी भी कर सकते हो। आप क्लास टेंथ में हो तब भी आपको समझ में आ जाएगा, इलेवेंथ में हो तब भी, ट्वेल्थ में हो तब भी, और डेफिनेटली ये करना चाहिए क्योंकि एक क्वेश्चन जो है ऑलमोस्ट सर्टेन रहता है कि यहाँ से आएगा। तो सेट थ्योरी का यहाँ पर थोड़ा सा यूज़ होता है। अब अगर प्रोबेबिलिटी का बात करें तो प्रोबेबिलिटी समझने के लिए सेट थ्योरी जो है कंपलसरी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो प्रोबेबिलिटी में हम लोग सैम्पल स्पेस का बात करते हैं वो सेट थ्योरी में आपका यूनिवर्सल सेट होता है, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी में जो भी हम लोग इवेंट्स बोलते हैं तो वो जो है सेट थ्योरी में आपके सबसेट्स टाइप से हम लोग ट्रीट कर सकते हैं। और प्रोबेबिलिटी में जो भी हम लोग ऑकरेंस ऑफ एन इवेंट कहते हैं या फिर जो भी आउटकम ऑफ एन एक्सपेरिमेंट कहते हैं तो वो सेट थ्योरी में आपका एलिमेंट ऑफ अ सेट उस टाइप से हम लोग सोच सकते हैं। तो सेट थ्योरी में जो सब भी पढ़ोगे कि A union B, A intersection B, तो वो सब प्रोबेबिलिटी में डायरेक्टली यूज होगा, probability of A union B, probability of A intersection B and so on. तो प्रोबेबिलिटी चैप्टर समझने के लिए जो है आपको सेट थ्योरी आना चाहिए, ठीक है। प्रोबेबिलिटी में और क्या यूज होता है, पीएनसी जो है एक छोटा सा पार्ट है प्रोबेबिलिटी का, ठीक है। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में क्या है कि पीएनसी से उनका डर रहता है, ठीक है, और पीएनसी के कारण फिर वो पूरा का पूरा प्रोबेबिलिटी छोड़ देते हैं। प्रोबेबिलिटी एक बहुत बड़ा चैप्टर, मतलब बहुत बड़ा, मतलब आपके JEE के हिसाब से तो उतना बड़ा चैप्टर भी नहीं है, लेकिन अगर आप लोग आगे जाके मैथमेटिक्स पढ़ते हो या फिर साइंस में अपना करियर आगे जाके बनाते हो तो probability one of the most important chapter होगा जो कि आगे जाके आपको लाइफ में हेल्प करेगा, ठीक है। तो पीएनसी जो है एक छोटा सा पार्ट है प्रोबेबिलिटी का, जहाँ पर कि जिसको कि हम लोग यूज़ करते हैं, जहाँ पर काउंटिंग वगैरह करना है तो वहाँ पर हम लोग जो है पीएनसी को यूज़ करते हैं। तो पीएनसी जो है एक छोटा सा पार्ट है प्रोबेबिलिटी का। तो पीएनसी से अगर आपको डर लगता है तो पीएनसी का कम से कम बस जो बेसिक होता है, एकदम बेसिक, वो समझ लो और फिर वो समझ के प्रोबेबिलिटी को भी कर लो, ठीक है। तो ये नहीं कि प्रोबेबिलिटी का पूरा चैप्टर छोड़ दिया अगर आपको पीएनसी नहीं आता है तो पीएनसी का बेसिक करो और फिर प्रोबेबिलिटी अपने आप में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो प्रोबेबिलिटी को जो है आप लोग आसानी से समझ सकते हो और काफ़ी कॉन्सेप्चुअल, कॉन्सेप्चुअली बहुत अच्छा प्यारा सा चैप्टर है, तो इसको अच्छे से समझ सकते हो। और स्टैटिस्टिक्स का भी थोड़ा सा अभी काम आ सकता है, मतलब कि रैंडम वेरिएबल में जब हम लोग जाते हैं और फिर उसका जब मीन वगैरह ये सब देखते हैं तब स्टैटिस्टिक्स का थोड़ा सा वहाँ पर यूज़ आ, आता है। लेकिन आगे जाके जैसे आप फर्स्ट ईयर में अगर आप आईआईटी में जाते हो, मतलब एटलीस्ट जो मेरा सिलेबस था तो उसमें फर्स्ट सेमेस्टर या फिर सेकंड सेमेस्टर में आपका एक कोर्स होगा प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स। तो ये दोनों जो है ये साथ में चलते रहेगा, आगे का जो भी आपका साइंटिफिक करियर है उसमें प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स जो है ये साथ में चलते रहेगा। लेकिन स्टैटिस्टिक्स को जो है इसको भी आप लोग एज एन इंडिपेंडेंट एक चैप्टर यूज, एक चैप्टर ट्रीट कर सकते हो, जिसका कि यूज़ थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी में भी होता है, ठीक है। तो ये एक पार्ट हो गया। फिर नेक्स्ट मैं जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट में आना चाहूँगा वो है वेक्टर अलजेब्रा। और वेक्टर अलजेब्रा का डायरेक्ट यूज़ होता है थ्री डी में, और फिर वेक्टर अलजेब्रा का यूज़ होता है मैट्रिसेज में, मैट्रिसेज एंड डिटर्मिनेंट्स का चैप्टर में। और ये जो है ये थोड़ा साइकिल में चलता है कि डिटर्मिनेंट्स का यूज़ इधर भी होता है, वेक्टर अलजेब्रा का यूज़ इधर होता है। तो ये जो चारों चैप्टर है इसको मैं एज वन यूनिट देखता हूँ, vector algebra, three D, matrices and determinants, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड स्कोरिंग यूनिट है, ठीक है, अगर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हो। और अगर आप simply mathematics point of view से सोचोगे तो अगर आप लोग अभी के दुनिया में जो मैथ्स अप्लाई हो रहा है, ठीक है, जो अप्लाइड मैथमेटिक्स का फील्ड है, जो भी आप लोग आ, सुनते हो ये सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डीप लर्निंग, ये सब जो सुनते हो, तो उसका जो बेस है वो पूरा लीनियर अलजेब्रा उसमें यूज़ होता है। तो जो भी बिग डेटा का भी दुनिया चल रहा है तो उसमें ये लीनियर अलजेब्रा जो है ये बहुत ज़्यादा यूज़ हो, यूज़ होता है। तो उसके हिसाब से ये बहुत इंपॉर्टेंट एक यूनिट है। और ये यूनिट को समझने के लिए अपने आप में एक इंडिपेंडेंट यूनिट है, मतलब ये यूनिट को समझने के लिए मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपको कैलकुलस आना चाहिए। अगर आपको कैलकुलस नहीं भी आता है तब भी आप ये कर सकते हो, ठीक है। और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर सोचोगे तो वेक्टर अलजेब्रा थ्री डी ये सब में हो सकता है कि थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा कि आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या करना है नहीं करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत स्कोरिंग यूनिट है जो कि आपको डेफिनेटली कंप्लीट करना चाहिए। कुछ बच्चे ये भी मेरे को बोल रहे थे कि आप क्यों इतना वेक्टर थ्री डी ये सब मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट्स करते रहते हो, तो ये मेरा थोड़ा सा फेवरेट पार्ट है मैथमेटिक्स का, क्योंकि लीनियर अलजेब्रा मेरा थोड़ा फेवरेट है। तो ये जो है ये पार्ट आप लोग को करना चाहिए डेफिनेटली। और इसमें बच्चे अब गलती क्या करते हैं, बहुत सारे बच्चे कैलकुलस में पूरा फंस जाते हैं और फिर ये सबको जो है सोचते हैं कि लास्ट में जाके करेंगे वेक्टर थ्री डी, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको कैलकुलस के बाद करना है वेक्टर थ्री डी, आप उससे पहले भी वेक्टर थ्री डी कर सकते हो, क्योंकि ये अपने आप में इंडिपेंडेंट चैप्टर्स है और बहुत स्कोरिंग चैप्टर है। तो नेक्स्ट मैं आऊँगा कोनिक्स में या फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। तो ये straight line, circle, parabola, ellipse, hyperbola, तो ये अपने आप में फिर से एक इंडिपेंडेंट यूनिट है। इसमें थोड़ा सा कहीं पर डिटर्मिनेंट का यूज़ हो सकता है, तो डिटर्मिनेंट का थोड़ा सा बेसिक अगर आपको आता है तो आप आराम से ये सब चैप्टर कर सकते हो। और थोड़ा सा कैलकुलस का भी यूज़ होता है इसमें, डेरिवेटिव्स वगैरह की टेंजेंट का स्लोप निकालना है ये वो, तो थोड़ा सा बस बेसिक कॉन्सेप्ट आना चाहिए, नहीं तो ये अपने आप में जो है ये एक इंडिपेंडेंट जो है ये आपका यूनिट है। और इसको भी डेफिनेटली करना चाहिए क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ये स्कोरिंग है सबसे ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बनाना मुश्किल रहता है। जैसे कैलकुलस में क्या होता है कि मुश्किल क्वेश्चन बनाना आसान है, है ना, कहीं पर भी थोड़ा सा ये बॉक्स लगा दो, बॉक्स फंक्शन डाल दिया, कहीं पर कर्ली ब्रेसेस लगा दो, ठीक है, तो फ्रैक्शनल वाला पार्ट आ जाएगा, या फिर कुछ भी मतलब आप फंक्शंस वगैरह कॉम्बिनेशन लेके बहुत आसानी से आप मुश्किल क्वेश्चन बना सकते हो। लेकिन ये सब जो है वेक्टर थ्री डी या फिर ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, तो ये सब में जो है मुश्किल क्वेश्चन बनाना थोड़ा मुश्किल रहता है, ठीक है। तो ज़्यादातर जो है आसान क्वेश्चन आने का संभावना इधर से रहता है, तो आपको ये यूनिट करना चाहिए, ये यूनिट करना चाहिए। अब जो नेक्स्ट आते हैं कैलकुलस पर अब आते हैं, ठीक है, थोड़ा बिल्डअप करते हैं। तो कैलकुलस पर क्या है कि सेट थ्योरी के बाद जो है आप लोग रिलेशंस क्या होता है, फंक्शंस क्या होता है, वो नेक्स्ट सॉर्ट ऑफ मतलब कि दो सेट्स के साथ अगर मैं काम कर रहा हूँ, सेट ए है सेट बी है, तो फिर हम लोग एक सेट से दूसरे सेट पर कैसे रिलेशन डिफाइन कर सकते हैं और फिर कौन सा रिलेशन को जो है हम लोग फंक्शन बोल सकते हैं, ठीक है। तो वो बेसिक है कि रिलेशन फंक्शन। तो बेसिक अगर आपको समझ में आ गया कि किसको हम लोग फंक्शन कह रहे हैं, ठीक है, डोमेन क्या हो गया, रेंज क्या हो गया, एकदम बेसिक, मतलब फंक्शंस जो है डिटेल में कैलकुलस में जब पढ़ोगे तो उस टाइम पर पढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है आपको बेसिक फंडा समझ में आना चाहिए कि सेट किसको कह रहे हैं, रिलेशन किसको कह रहे हैं, फंक्शन किसको कह रहे हैं, ठीक है, डोमेन क्या होता है, कोडोमेन क्या होता है, रेंज क्या होता है। अगर आपको ये समझ में आ गया तब फिर आप लोग आगे बढ़ सकते हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन। तो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन जो है ये भी पूरा मैथमेटिक्स में जो है आपका यूज होते रहेगा बार बार, तो इसको जो है अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और ये सारे चैप्टर्स का मैंने वीडियोस अपने यूट्यूब चैनल पर डाल रखा है, jee vidyalaya डॉट कॉम पर भी डाल रखा है, तो वो फ्रीली अवेलेबल है, तो वो सब जो है आप लोग जाके देख सकते हो। फिर अगर आपको ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन पता आ गया, समझ में आ गया, तब फिर इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन जो है वहीं से फॉलो होता है, ठीक है, कि डोमेन मतलब यहाँ से जो होता है स्पेसिफिक उसका एक पोर्शन हम लोग चूज़ करते हैं जहाँ पर one to one and onto होता है, फिर वहाँ पर हम लोग डिफाइन कर सकते हैं इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन ये सब। तो यहाँ से जो है इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन आएगा। तो ये सब जो है ये आपका सॉर्ट ऑफ एक बेस टाइप का हो गया कैलकुलस के लिए, ठीक है। फिर कैलकुलस प्रॉपर स्टार्ट होता है जहाँ पर कि फंक्शंस जो है ये सबसे पहला चैप्टर है, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सबसे बड़ा चैप्टर है, क्योंकि पूरा जो आपका कैलकुलस रहेगा वो इसी के ऊपर बेस्ड रहेगा।
ठीक है, कि ये सब में कॉन्सेप्ट वाइज आसान है, ठीक है, कि लिमिट कब एग्जिस्ट करेगा, कंटिन्यूस कब होगा, डिफरेंशिएबल डिफरेंशिएबल कब होगा, तो कंटिन्यू मतलब कॉन्सेप्ट के हिसाब से आसान है, लेकिन क्वेश्चन जो है बहुत आसानी से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बनाया जा सकता है, ठीक है, कि थोड़ा सा फंक्शंस को इधर डाल दिया उधर डाल दिया, कुछ चेंज कर दिया, तो फंक्शंस का चैप्टर करना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। फिर उसके बाद उसी से फॉलो होता है लिमिट्स किसको कहते हैं, ठीक है, फिर लिमिट कब एग्जिस्ट करता है, left hand limit right hand limit, ठीक है। फिर अगर function left hand limit right hand limit equal है और फिर फंक्शन का जो वैल्यू है वो भी इक्वल है, तब फिर आपका कंटिन्यूटी आ जाता है वहाँ पर। फिर डिफ्रेंशिएबिलिटी हम लोग चेक करते हैं, ठीक है, फिर आगे डिफ्रेंशिएशन ये सब कैसे निकालते हैं डेरिवेटिव कोई भी फंक्शन का। फिर ये काफ़ी स्कोरिंग चैप्टर है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स के, जो भी डेरिवेटिव्स वगैरह उसको अप्लाई करके कौन सा क्वेश्चंस वगैरह जो है सॉल्व होता है, ठीक है। फिर आपका इंडेफिनिट इंटीग्रल आता है, फिर definite integral, area under the curve, ये सब, और फिर जो है एंड में डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा ये कैलकुलस का जो है ये आपका एक यूनिट बन जाता है, ठीक है। अब इसमें जो है ये कैलकुलस बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्यूचर के हिसाब से भी, ठीक है, कि आप लोग जब कॉलेज में जाओगे या फिर साइंस में अगर करियर बनाते हो तब कैलकुलस का हमेशा यूज आएगा, क्योंकि कैलकुलस क्या है बेसिकली कि अगर कहीं पर भी कोई डायनेमिक सिस्टम है, ठीक है, डायनेमिक मतलब कि कुछ चेंज हो रहा है, है ना, some function is changing with respect to another function या फिर टाइम के हिसाब से, जो कि दुनिया का अगर कोई भी सिस्टम उठाते हो तो मोस्टली आपको डायनेमिक मिलेगा, है ना। तो अगर आपको स्टडी करना है तब फिर उसमें जो है कैलकुलस आपका आना ही है, ठीक है। तो उस हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है। अब जो कुछ चैप्टर्स मैंने यहाँ पर छोड़ दिया था वो क्या है कि सेट थ्योरी, फिर लॉगरिथम जो है ये भी काफ़ी आपका बेसिक चीज़ है, ठीक है, जो कि आपको जानना चाहिए, क्योंकि लॉग लॉग का भी कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं कि मतलब कैलकुलस में कोई क्वेश्चंस में डाल दिया लॉग को, है ना, तो लॉग आना चाहिए। फिर उसके बाद सेट थ्योरी में जो हम लोग ये सब पढ़ते हैं कि इंटरवल क्या हो गया है ना, ए से लेके बी क्लोज इंटरवल क्या होता है, ओपन इंटरवल क्या होता है, ये सब सारा चीज़, तो वो सब सारा इनइक्वालिटीज़ वगैरह सॉल्व करने में काम आता है। तो इनइक्वालिटीज़ में मॉड्यूलस इनइक्वालिटीज़ या फिर लॉगरिथमिक इनइक्वालिटीज़ या फिर स्क्वायर रूट इनइक्वालिटीज़, ये सब वगैरह, ये सब जानना ज़रूरी रहता है। फिर थोड़ा सा इसी से फॉलो होता है कि quadratic equations and theory of equations, ठीक है, तो ये एक चैप्टर हो गया। फिर उसके बाद सीक्वेंस सीरीज जो है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है इन द सेंस that इसमें कॉन्सेप्ट के हिसाब से जो है आसान रहता है सब चीज़, ठीक है, कि एपी क्या होता है, जीपी क्या होता है, या फिर एचपी क्या होता है, एजीपी क्या होता है, तो कॉन्सेप्ट के हिसाब से आसान होता है, लेकिन क्वेश्चंस जो हैं काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन जो है इसमें सेट किया जा सकता है, ठीक है, कि कुछ कहीं कहीं बार क्या होता है कि आपको समझ में ही नहीं, नहीं आता है कि इसको स्टार्ट कैसे करना है, अप्रोच क्या करना है, तो उस हिसाब से जो है सीक्वेंस सीरीज जो है थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन सेट हो सकता है। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि ये सब का जो जितना प्रैक्टिस करोगे, जितना नए नए टाइप के क्वेश्चन देखोगे, उतना और दिमाग खुलते जाएगा, तो कॉन्सेप्ट के हिसाब से बेसिक कॉन्सेप्ट आपको कवर करना चाहिए और एग्जाम और प्रैक्टिस करना चाहिए ना। फॉर एग्जाम में आसान क्वेश्चन आता है तो कर लेना चाहिए, अगर मुश्किल आ गया तो फिर उसको फर्स्ट राउंड में छोड़ दो, फिर उसके बाद बाद में आके अप्रोच करना। फिर सिमिलरली बाइनोमियल थ्योरम का क्या है कि कॉन्सेप्ट के हिसाब से ये भी आसानी है, मतलब उतना ज़्यादा मुश्किल चैप्टर नहीं है, लेकिन क्वेश्चंस अगेन इसमें जो है काफ़ी मुश्किल फ्रेम किए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा जो पार्ट है ये एल्जेब्रा का पार्ट हो गया। अब एक जो चैप्टर मैंने मेंशन नहीं किया अभी तक वो है कॉम्प्लेक्स नंबर। तो कॉम्प्लेक्स नंबर जो है ये मैथमेटिक्स में आपको सॉर्ट ऑफ एक नया डायमेंशन ऐड कर देता है कि जहाँ तक आपने रियल नंबर्स तक पढ़ा था, सारा फंक्शंस ये सब सारा रियल वैल्यूड फंक्शंस होने चाहिए, तो उसी में मैं अगर बस x square equal to minus one का एक सोल्यूशन डाल दूँ कि x is equal to i या फिर माइनस आई, तो वो जो है पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स नंबर का चैप्टर आपका वहाँ से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर का जो चैप्टर है इसमें मतलब जो कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं जैसे एक्स प्लस आई वाई जो लिखते हो तो उसको आप लोग एक वेक्टर की तरह भी ट्रीट कर सकते हो कि एक कंपोनेंट वेक्टर, एक कंपोनेंट उसका एक्स हो गया, दूसरा कंपोनेंट उसका वाई हो गया। तो वेक्टर में जितना भी कॉन्सेप्ट पढ़ोगे तो वो सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड इसमें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर पर, ठीक है। फिर जो आपका x प्लस आई वाई लिख रहे हो, ठीक है, तो उसको x कॉमा वाई की तरह एक मतलब कोऑर्डिनेट प्लेन में एक पॉइंट की तरह भी आप लोग सोच सकते हो। तो जितना भी चीज़ आप लोग कोऑर्डिनेट में पढ़ोगे तो वो सारा चीज़ भी आपको कॉम्प्लेक्स नंबर में पूछा जा सकता है, ठीक है। फिर ट्रिगोनो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन में जो भी आप लोगों ने साइन थीटा कॉस थीटा के बारे में पढ़ा है तो एसेंशियली कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर को हम लोग e to the power r into e to power i theta इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो e to the power i theta जो होता है वो cos theta plus i sine theta होता है। तो ट्रिगोनोमेट्रिक बेस्ड भी जितना चीज़ आप लोगों ने पढ़ा है तो वो भी हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर में पूछ सकते हैं, ठीक है। फिर जो क्वाड्रेटिक या फिर थ्योरी ऑफ इक्वेशंस वहाँ से जो पढ़ा है उसका भी कॉम्प्लेक्स नंबर में जो है क्वेश्चंस बनाया जा सकता है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर जो है सॉर्ट ऑफ एक ऐसा चैप्टर है जिसमें कि आपका पूरा एसेंशियली जो भी मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा है वो सारा चीज़ इसमें इंटीग्रेट हो सकता है। बस शुक्र मनाओ कि कैलकुलस जो है उसमें जो है रियल वैल्यूड फंक्शंस तक ही लिमिटेड है, नहीं तो फिर आगे जाके अगर आप लोग और पढ़ाई करोगे तो कैलकुलस में भी पूरा मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर्स का भी पूरा आप लोग कैलकुलस कर सकते हो, है ना। लेकिन अभी के लिए जो एटलीस्ट कैलकुलस जो है वो आपका अलग है कॉम्प्लेक्स नंबर से, ठीक है। लेकिन इसको छोड़ के बाकी ये सब जितने चैप्टर्स हैं वो सारे इसमें इंटीग्रेट किए जा सकते हैं, ठीक है। फिर ये पूरा सिलेबस करने के बाद दो चैप्टर जो अलग से बच जाता है जिस पर कि अब बहुत ही कम क्वेश्चन, मतलब मैंने रिसेंटली देखा नहीं है कि क्वेश्चन पूछा गया है, तो solution of triangle, heights and distances, ठीक है। तो ये दो ऐसा चैप्टर है जो कि अगर आप लोगों ने सिलेबस कंप्लीट कर लिया पूरा, फिर आपके पास टाइम बचा हुआ है और कुछ करना है, तब फिर ये दोनों को भी कर लो, ठीक है। अगर क्वेश्चन आ जाता है तब फिर इसको सॉल्व कर लेना। तो I hope आपको जो है पूरा मैथमेटिक्स का जो है एक आइडिया लगा होगा। अब इसको अप्रोच करने के लिए जो है मेरा सजेशन यही रहेगा कि क्लास इलेवन क्लास ट्वेल्व इसका डिस्टिंक्शन में मत फंसो कि कौन सा चैप्टर क्लास इलेवन है, कौन सा चैप्टर क्लास ट्वेल्व है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि एनसीईआरटी का देखते हैं, ठीक है, कि किस टाइप से क्लास इलेवन क्लास ट्वेल्व, तो एनसीईआरटी का जो भी दिया गया है वो बोर्ड्स के हिसाब से दिया गया है, ठीक है। तो एनसीईआरटी में देखोगे कि आधा relation and function class eleven में, आधा रिलेशन फंक्शन क्लास ट्वेल्व में, आधा प्रोबेबिलिटी क्लास इलेवन में, आधा प्रोबेबिलिटी क्लास ट्वेल्व में, कॉम्प्लेक्स नंबर क्लास इलेवन में है, ठीक है। तो एनसीईआरटी के हिसाब से जाना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अगर जेई का तैयारी कर रहे हो तब फिर ये पूरा जो सिलेबस है ये इसको एक सिलेबस की तरह देखो। इसमें जो है ये अलग अलग यूनिट्स हो गए, ठीक है। जैसे ये कैलकुलस एक यूनिट हो गया, कोऑर्डिनेट एक यूनिट्स हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पर जो है इसको एज वन यूनिट ले सकते हो, ठीक है। Relation function, trigonometric function, set theory, इसको एज वन यूनिट ले सकते हो, इसको भी इसमें मिला दो, ठीक है, इतने को। फिर बाकी जो इतना बच गया उसको एक एल्जेब्रा की तरह देख सकते हो, ठीक है। और एल्जेब्रा में, में भी ये छोटे-छोटे अपने सब यूनिट्स हैं, है ना। ये अपना एक यूनिट हो गया, मान लो ये अपना एक यूनिट हो गया, ठीक है। फिर ये वाला जो है ये अपना एक यूनिट हो गया। तो इस टाइप से जो है आप लोग अप्रोच कर सकते हो, ठीक है। तो अब जो लोग भी जैसे जिनको जो लोग का दो महीना बचा है अभी, ठीक है, मोस्ट लाइकली फेब्रवरी में होगा एग्जाम jee mains का मोस्ट लाइकली, ठीक है, लेकिन वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है जब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हो जाता है। तो आप लोग जो पचास रैंडम स्ट्रैटेजी वीडियोस देख रहे हो तो उससे अच्छा ये है कि इस टाइप से जो है अपना बनाओ। अब आपको पता है कि कौन सा चैप्टर ख़त्म हुआ है, कौन सा चैप्टर बचा हुआ है आपका, ठीक है। तो जो भी यूनिट बचा हुआ है उस यूनिट को जो है उठा के आप लोग ख़त्म करो, ठीक है। अभी भी आपके पास दो महीना टाइम है, बहुत ज़्यादा टाइम है आपके पास, ठीक है। तो अभी भी आप लोग बहुत अच्छा कर सकते हो। कैसे करना है, कहाँ से पढ़ाई करना है, तो ये वाला जो यूनिट है ये set theory, trigonometric function, relation function, inverse trigonometric function, तो ये मैंने काफ़ी अच्छे से जो है अपने यूट्यूब चैनल पर ही डाल के रखा है, या फिर jee vidyalaya डॉट कॉम पर भी फ्री में ये सारे चैप्टर्स अवेलेबल हैं। तो ये सारे चैप्टर्स आप लोग वहाँ से जाके जो है एक बहुत अच्छा बेस जो है वहाँ से सेट कर सकते हो, ठीक है। फिर ये कैलकुलस और कोऑर्डिनेट को छोड़ के इधर जितने भी चैप्टर्स हैं ये सब सारे प्रोबेबिलिटी हो गया, P N C, mathematical reasoning, statistics, vector, three D, matrices, complex number, quadratic, sequence, binomial, तो ये सब सारे के लिए अभी मेरा jee mains का कोर्स है jee vidyalaya डॉट कॉम पर, तो वो वहाँ से कर सकते हो, ठीक है। और फिर अभी मैं काम कर रहा हूँ इसके ऊपर, कोऑर्डिनेट के ऊपर, तो नेक्स्ट जो है मोस्ट लाइकली इसके ऊपर कोर्स आएगा, फिर उसके बाद कैलकुलस के ऊपर कोर्स आएगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा है, आप लोग को मेरा स्टैंडर्ड पता है मैथमेटिक्स का, ठीक है, तब फिर आप लोग जो है वो कोर्स को जाके कर सकते हो और ये सारा चीज़ जो है आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। तो अभी भी बहुत पॉसिबल है, आपके पास दो महीना टाइम है, तो इस टाइप से सोचो। और फिर जो लोग अभी क्लास इलेवन के बच्चे हैं या फिर क्लास टेंथ के जो लोग अभी नया नया तैयारी कर रहे हैं, तो वो लोग भी ये जो पूरा सिलेबस है इसको देखो, ठीक है, इसको इस टाइप से सोचो। और फिर मेरा सजेशन यही रहेगा कि जैसे जनवरी में एग्ज़ाम होता है जनरली, ठीक है, तो कम से कम दो तीन महीना पहले जो है आप लोग सिलेबस ख़त्म करने का ट्राई करो, है ना। डेढ़ साल में जो है कम से कम सिलेबस ख़त्म करने का ट्राई करो, at least JEE mains level तक का, ठीक है। क्योंकि लास्ट में क्या होता है, एक बार आपका अगर सिलेबस कंप्लीट हो गया तब फिर आपको रिवीजन करना पड़ता है एग्जाम से पहले, फिर उसके बाद टेस्ट सीरीज़ वगैरह जितना दोगे उतना और अच्छा होते जाओ होते जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट और एक क्वेश्चन जो काफ़ी सारे बच्चे वो पूछते हैं कि कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है। तो चैप्टर देखो, सारे के सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, क्योंकि एग्जाम में अगर पेपर देखोगे तो उसमें होता क्या है कि कुछ चैप्टर से जो है आसान क्वेश्चन डाल देंगे, कुछ चैप्टर से जो है मुश्किल क्वेश्चन डाल देंगे, तो हो सकता है कि प्रोबेबिलिटी से बहुत आसान क्वेश्चन आ जाए, है ना, या फिर वेक्टर से बहुत मुश्किल क्वेश्चन आ जाए या फिर बहुत आसान क्वेश्चन आ जाए। तो मेरा सजेशन यही रहता है हमेशा कि पूरा सिलेबस कंप्लीट करने की कोशिश करो और फिर एग्जाम में जो है आपका काम यही रहता है कि आपको ढूंढ के बस वो सारे क्वेश्चन करना है जो कि बहुत आसान है और जो मीडियम लेवल का क्वेश्चन है। एक बार अगर आपने वो सारा चीज़ कर लिया, फिर उसके बाद सेकेंड राउंड में या फिर थर्ड राउंड में फिर आके आप लोग जो है मुश्किल क्वेश्चन को जो है अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मेरा सजेशन हमेशा यही रहता है कि पूरा सिलेबस को कंप्लीट करो और फिर एग्जाम में जो आसान क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व करो। I hope आपको एक बहुत अच्छा आइडिया लग गया होगा पूरा मैथमेटिक्स के सिलेबस का। अब इसी तरीके से आप लोग खुद से फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, उस टाइप इस टाइप से जो है सोच सकते हो, ठीक है। और फिर अपना स्ट्रैटेजी खुद से सोचो, है ना। अब जैसे मैं, मैं यहाँ पर जनरल एक स्ट्रैटेजी वीडियो बना दूँ, है ना, कि ये कर लो वो कर लो, लेकिन कोई बच्चा जो सुन रहा होगा, अभी जो वीडियोस देख रहे होंगे वो बच्चे, काफ़ी सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिनका ये पूरा सिलेबस कंप्लीट हो गया होगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे कि जिनको कुछ पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, ठीक है। तो खुद से सोचो, है ना, खुद का भगवान ने दिमाग दिया है, दिमाग को चलाओ और खुद से सोचो कि आपका कौन-कौन सा यूनिट बचा हुआ है, क्या है, ठीक है। और फिर उसके हिसाब से जो है नेक्स्ट दो महीना आप लोग अप्रोच करो। जितना ज़्यादा आप लोग कवर कर सकते हो उतना ज़्यादा कवर करो, ठीक है। और एटलीस्ट, और कवर करने का मतलब क्या होता है कि कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझो और फिर वो कॉन्सेप्ट यूज़ करके एटलीस्ट 2019 2020 के जो क्वेश्चंस हैं jee mains के, कम से कम वो आपसे जो है वो बनने चाहिए। एंड बिना मतलब का टेंशन लेने के बजाय या फिर रैंडम बहुत सारे स्ट्रैटेजी वीडियो ये सब में टाइम वेस्ट करने के बजाय पढ़ाई करो, दिमाग को शांत रखो, प्रैक्टिस करो, टेस्ट सीरीज़ वगैरह दो, टेस्ट दो, एनालाइज करो उसको, है ना, रिवीजन करो। जब भी पढ़ते हो तो नोट्स बनाओ, चैप्टर का समरी बनाओ और इस हिसाब से जो है अप्रोच करो। तो दिमाग को शांत रखो और समझो सिलेबस को और फिर अच्छे से जो है पढ़ाई करो, ठीक है। तो अगर वीडियो को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर ये जो jee vidyalaya डॉट कॉम है मेरा, यहाँ पर अगर आप लोग ये कोर्स में इंटरेस्टेड हो तो फिर कोर्स में आके जो है आप लोग इनरोल कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही सस्ता कोर्स है, हज़ार रुपये में ये सारा चैप्टर्स आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो बहुत सस्ता कोर्स है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा कोर्स है। मतलब जो लोग भी स्टूडेंट ने लिया है तो बहुत अच्छा फीडबैक मिल रहा है, तो आप लोग भी आके ज्वाइन कर सकते हो। और बाकी ये सब जो चैप्टर्स हैं इसके लिए और कैलकुलस का भी जो बेसिक है, तो इसके लिए मेरा जो भी यूट्यूब पर जो है सारा फ्रीली अवेलेबल वीडियोज़ है, एन सी ई आर टी वीडियोज़, तो वो सब जो है वो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद और अच्छे से पढ़ाई करो और खुश रह के पढ़ाई करो और मज़े लो मैथमेटिक्स के।